मान्यता है कि पवित्र वृक्षों में देवताओं के साथ पितरों का भी वास होता है। ऐसे में अगर आप पितृपक्ष के दौरान इन वृक्षों को लगाएं और उनकी पूजा करें तो इससे पितृ प्रसन्न होकर आशीर्वाद देते हैं। पितृपक्ष पितरों के निमित्त श्राद्ध, पिंडदान और तर्पण करने का समय होता है, जो कि पूरे 16 दिनों तक चलता है। इस साल पितृपक्ष की शुरुआत भाद्रपद माह की पूर्णिमा तिथि यानी 29 सितंबर से होगी और इसका समापन 14 अक्टूबर को अश्विन माह की अमावस्या तिथि को होगा। माना जाता है कि मनुष्य की तरह पेड़ पौधों में भी लाइफ होती है। हिंदू धर्म में कुछ पेड़ पौधों को पॉजिटिव तो कुछ को नेगेटिव एनर्जी वाला माना गया है। वहीं कुछ ऐसे भी पवित्र और शुभ पेड़ होते हैं जिनमें देवताओं और पितरों का वास होता है। इसीलिए पितृपक्ष के दौरान इन पेड़ पौधों का लगाना और पूजा करना बहुत ही शुभ माना जाता है। तो चलिए जानते हैं कि वो कौन से पेड़ पौधे हैं। पहला होता है पीपल। हिंदू धर्म में पीपल के पेड़ को पवित्र और पूजनीय मानकर इसकी भक्ति की जाती है। आप पितृपक्ष के दौरान इस पौधे को घर से दूर किसी स्थान या मंदिर में लगाकर इसकी पूजा करें, जल चढ़ाएं और दीप जलाएं। इससे पितरों का आशीर्वाद मिलता है। दूसरा, आप बेल के पत्तों को पूजा सामग्री के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि शिवजी को बेल का पेड़ और इस पेड़ के फल, फूल और पत्ते बहुत ही पसंद हैं। इसी के साथ बेल का पेड़ मुक्ति या फिर मोक्ष दिलाने वाला पेड़ माना जाता है। पितृपक्ष में बेल के पौधे को लगाने से पितरों की आत्मा को शांति मिलती है। तीसरा, आप अशोक का पेड़ लगा सकते हैं, क्योंकि इसे पवित्र वृक्ष कहा जाता है। एक कहावत भी है कि जहाँ अशोक होता है वहाँ कभी भी शोक नहीं होता है। इसीलिए लोग इसे घर के मुख्य द्वार पर लगाते हैं, जिससे कि घर के अंदर नेगेटिव एनर्जी ना जाए। पितृपक्ष के दौरान आप भी इसे अपने घर के मुख्य द्वार पर लगा सकते हैं। इससे पितरों की आत्मा को शांति मिलेगी। ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल dhwani ASTRO को सब्सक्राइब करना ना भूलें।